हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब? Investing विद Hardeep में मैं आपका फिर से स्वागत करता हूं एक नई वीडियो और एक नए अपडेट के साथ में। बात करेंगे हम इस वीडियो में sadhna broadcast की, और जिसके अंदर गिरावट जो है वो बिल्कुल भी थमने का नाम नहीं ले रही है, क्योंकि जिस रफ्तार के साथ ये स्टॉक ऊपरी स्तर पे जाता जा रहा था, पहला टारगेट अचीव किया जो हमने रखा था, सेकंड टारगेट भी अचीव किया, और उसके बाद से जो लोअर सर्किट लगने स्टार्ट हुए वो रफ्तार अब जो है एक तरह से रुकने का नाम नहीं ले रही है बिल्कुल भी, और जिसकी वजह से एक अच्छा खासा नुकसान जो है रिटेल इन्वेस्टर्स को यहाँ पे उनके डीमेट अकाउंट में देखने को मिल रहा है। बहुत सारे लोगों के कमेंट्स भी आ रहे हैं कि सर सेल नहीं हो रहा है, तो क्या वजह है सेल ना होने की और क्या कुछ अपडेट है, कहाँ पे जाके सपोर्ट लेते हुए नज़र आ सकता है, इसके बारे में बात करूंगा इस वीडियो में। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं, और अगर आपने चैनल पे पहली बार विजिट किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस करके ऑल पे जरूर सेलेक्ट कर लीजिए, ताकि जैसे ही वीडियो अपलोड हो आप लोगों तक तुरंत नोटिफिकेशन पहुंच जाए। तो sadhna broadcast देखिए आज भी जो है इसकी जो प्राइस बैंड लिमिट है ना वो दो परसेंट की है, क्योंकि एएसएम स्टेज लिस्ट वन के अंदर ये स्टॉक बिलोंग कर रहा है इस टाइम, क्योंकि सीबी की नज़र में है, और security exchange board of India की जो एक प्राइस बैंड लिमिट निर्धारित की गई है उसकी वजह से दो परसेंट अपसाइड जा सकता है और दो ही परसेंट जो है ये नीचे आ सकता है, और वही चीज़ हो रही है। अट्ठारह रुपये से गिर के ये स्टॉक दोबारा से चौदह रुपये अस्सी पैसे पे आ चुका है, जहां कल की क्लोजिंग पंद्रह रुपये दस पैसे पे थी और आज चौदह रुपये अस्सी पैसे पे स्टॉक ने अपनी क्लोजिंग बीते पाँच दिनों में अगर स्टॉक की मैं बात करूँ तो ऑलमोस्ट साढ़े सात परसेंट के आसपास तक की करेक्शन जो है बीते पाँच दिनों में स्टॉक में हो चुकी है। तो एक अच्छी खासी गिरावट कहूँगा बीते पाँच दिनों में भी। और अगर एक जो हमारा सेकंड टारगेट था अट्ठारह रुपये का, वहाँ से जो रिवर्सल मोड आया है वहाँ से लेके अभी तक ये स्टॉक ऑलमोस्ट उन्नीस परसेंट तक करेक्ट हो चुका है, यानी कि एक बड़ी गिरावट तो नहीं, फिर भी एक बीस परसेंट की गिरावट जो लगातार देखने को मिल रही है पंद्रह दिनों से हमें स्टॉक के अंदर, वो कंटिन्यूसली अभी भी थमने का नाम नहीं ले रही। तो जो एक महीने के ओवरऑल रिटर्न्स निकल के आ रहे हैं वो टू परसेंट के आसपास की गिरावट के ही देखने को मिल रहे हैं। अब बात आती है छः महीने में कैसे रिटर्न्स दिए हैं, तो पैंतीस परसेंट अच्छे दिए हैं, जबकि क्वार्टर टू के अंदर इसके नंबर्स बिल्कुल भी अच्छे नहीं देखने को मिले थे। तो यहाँ पे ये चीज़ मैंने बताई भी थी कि प्रॉफिट बुकिंग करते रहें आप अपनी। पंद्रह रुपये पहला तो जो टारगेट था वहाँ पे प्रॉफिट बुकिंग के लिए भी बोला था, सेकंड टारगेट के बाद भी मैंने बोला था प्रॉफिट बुकिंग करें आप। अब स्टॉक्स इसलिए सेल नहीं हो रहे हैं क्योंकि सब लोग जो है बेचने वाले हैं, खरीदने वाला कोई भी नहीं है स्टॉक में। अब जो कोई खरीदेगा नहीं माल तो बिकेगा कहाँ पे, और वही चीज़ इस टाइम sadhna broadcast में भी है, जबकि एक साल में ऑलमोस्ट साढ़े ग्यारह सौ परसेंट के रिटर्न्स जो है sadhna broadcast ने बना के दिए इन्वेस्टर्स को, और पाँच साल में ऑलमोस्ट बारह सौ पैंतालीस परसेंट के रिटर्न्स जो है sadhna broadcast के सामने देखने को मिल जाते हैं। टेक्निकल चार्ट की बात करें तो इसका जो आरएसआई लेवल है 37.98 के अराउंड है, जबकि इसका मूविंग एवरेज जो है वो अबव ट्रेंड लाइन है, क्योंकि लगातार जो है ऑलमोस्ट आठ दस सेशन से जो है आप स्टॉक में लगातार दो परसेंट की गिरावट देख पा रहे हैं। और pennyshare के अंदर ये चीज़ हमेशा होती है कि एक आपको पता है कि ऑपरेटर्स जो गेम को चलाते हैं, स्टॉक्स को मैनिपुलेट करते हैं, क्योंकि बल्क में सेलिंग अगर आप भी करेंगे, कोई भी लगा लीजिए, उसमें ऑपरेटर्स का तो बस एक ये है कि उनके पास कैपिटल ज़्यादा है तो वो एक ठीक है भाई अपना जो है इसको मैनिपुलेट कर लेते हैं। लेकिन रिटेल इन्वेस्टर्स ही एक तरीके के ऑपरेटर होते हैं, क्योंकि जिसके पास पैसा ज़्यादा है वो अगर चाहे तो उस स्टॉक के अंदर बाइंग ज़्यादा क्वांटिटी करके शेयर्स को एकदम से प्राइस बैंड बढ़ा सकता है उसका। ये तो आप बड़े बड़े शेयर्सों में देख देखते हैं कि भाई अगर एकदम से बल्क में बाइंग आ जाती है किसी भी बड़े शेयर में तो ऑटोमेटिक उस, उसका स्टॉक भागने लग जाता है और एकदम से बल्क में सेलिंग हो जाती है और वही चीज़ उसके अंदर गिरावट दिखा देती है। और वही चीज़ इस टाइम sadhna broadcast में भी आप लोग देख पा रहे हैं। अगर इसकी जो एएसएम लिस्ट जो है उसके स्टेज वन के अंदर जो मैंने बताया कि, कि सीबी की नज़र में जो है स्टॉक है दो परसेंट की प्राइस बैंड लिमिट कर दी गई है। और अगर आप बैंक निफ्टी निफ्टी में ट्रेडिंग करते हैं या फिर ट्रेडिंग को सीखना चाहते हैं तो वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आप लोगों को मेरे फ्री टेलीग्राम ग्रुप का लिंक मिल जाएगा, जहां पे हर रोज़ बैंक निफ्टी निफ्टी की एक से दो डेमो कॉल प्रोवाइड करता हूं जिनकी एक्यूरेसी ऑलमोस्ट नाइन्टी परसेंट से ऊपर रहती है। तो आप उनको पेपर ट्रेडिंग या फिर प्रॉफिट बुकिंग के लिए भी यूज कर सकते हैं। अब इसके रिजल्ट देखें आप क्वार्टर टू के अंदर ऑलमोस्ट 1.91 मिलियन रुपीस का जो है कंपनी ने रेवेन्यू जनरेट किया था, जहां कंपनी क्वार्टर वन के अंदर 0.35 मिलियन रुपीस के प्रॉफिट में देखने को मिली थी। वहीं अब क्वार्टर टू के अंदर 0.54 जो है मिलियन में नेगेटिव जो है लॉस देखने को मिला था हमें। और जहां ईपीएस भी पॉजिटिव था क्वार्टर वन के अंदर, वहीं क्वार्टर टू के अंदर नेगेटिव देखने को मिला। ऑपरेटिंग प्रॉफिट मार्जिन जो है वो साढ़े पंद्रह परसेंट के आसपास था पॉजिटिव, लेकिन क्वार्टर टू के अंदर 19.20% नेगेटिव देखने को मिला और उसकी वजह से भी यहाँ पे ऑपरेटर्स ने स्टॉक को पंप किया। लेकिन शॉर्ट टर्म में रिटर्न्स मिले भी अच्छे खासे, लेकिन उसके बावजूद दोबारा से करेक्शन का सामना करना पड़ रहा है। आज की क्वांटिटी ट्रेडेड की अगर बात करूं तो साढ़े पंद्रह हज़ार क्वांटिटी आज के दिन जो है sadhna broadcast में ट्रेड हुई और हंड्रेड परसेंट डिलीवरी के साथ में। फिनस्टार रेटिंग थ्री स्टार है, ownership two star, valuation three star देखने को मिल जाता है। एफिशिएंसी जो है वो पुअर है और फाइनेंस भी जो है थोड़े से वीक देखने को मिल जाते हैं। मार्केट कैप की अगर बात करें इसके हिसाब से तो प्रमोटर स्टेक जो है 35% है, सेल्स ग्रोथ 6.27% और return on equity and return on capital 2% के आसपास तक ही देखने को मिल जाते हैं, जिसकी वजह से भी पॉजिटिव रिटर्न्स मिलने की संभावनाएं थोड़ी सी कम हमें sadhna broadcast में देखने को मिल जाती हैं। अब इसकी सेल्स ग्रोथ देखें तो आप फाइव ईयर की 7.94 जो है नेगेटिव देखने को मिल रहे हैं, जबकि एक साल में 6.27% एंड प्रॉफिट ग्रोथ ऑलमोस्ट जो है 0.11 से जो है थोड़ा सा बढ़ता हुआ नजर आ रहा है, जहां नेगेटिव था वो अभी 0.31 देखने को मिल जाता है 2022 के अंदर। प्रमोटर का स्टेक 35.14% है और 64.86 राउंड फिगर 65% के आसपास स्टेक जो है पब्लिक के पास है, एफआई और डीआई की होल्डिंग्स इस स्टॉक में नहीं है। सपोर्ट जो है हमें ये स्टॉक दस रुपये के आसपास लेते हुए दोबारा से नजर आ सकता है।